आगामी लोकसभा चुनाव के मद्देनजर बीजेपी ने अपने एक सौ पंचानवे उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है। इन उम्मीदवारों में 15 राजस्थान की लोकसभा सीटों से हैं। बीजेपी ने यहां से आगामी लोकसभा चुनाव के लिए पुराने चेहरों के साथ कुछ नए चेहरे उतारे हैं। उनमें से एक है देवेंद्र झाझड़िया, जिन्हें बीजेपी ने राजस्थान की चूरू लोकसभा सीट से उम्मीदवार बनाया है। झाझड़िया का यहां तक का सफर बेहद दिलचस्प रहा है। जब वो केवल आठ साल के थे तो उन्हें बिजली दुर्घटना की वजह से अपना बायां हाथ खोना पड़ा। देवेंद्र झाझड़िया जेवलिन थ्रो के स्टार खिलाड़ी हैं। जब वो केवल 10 साल के थे तभी उन्होंने इस खेल में कुछ कर गुजरने का ठाना। उन्होंने ये फैसला ऐसे हालात में लिया जब उनके पास केवल एक हाथ बचा था और दूसरा दुर्घटना में खो गया था। कहते हैं जब कुछ कर गुजरने का जुनून हो तो रास्ते खुद ब खुद बनते चले जाते हैं। देवेंद्र झाझड़िया का सफ़र भी ऐसा ही रहा। पेड़ की लकड़ियों से भाला बनाकर एकलव्य की तरह अभ्यास शुरू किया। देवेंद्र रोजाना भाला फेंकने के लिए पाँच से छः घंटे का अभ्यास करते थे। धीरे धीरे वो भाला फेंकने में एक्सपर्ट होते चले गए और दसवीं में ही जिला स्तरीय एथलेटिक्स टूर्नामेंट में पहली बार गोल्ड मेडल हासिल किया और ये सिलसिला साल दर साल आगे बढ़ता गया। जिले के बाद राज्य स्तर पर कामयाबी पाई। कुछ ही सालों में राष्ट्रीय स्तर पर परचम लहराया, जिसके बाद एथेंस पैरा Olympic में स्वर्ण पदक, इंचियोन दक्षिण कोरिया पैरा एशियन गेम्स में रजत, चीन के गुआओ चुयानलिंग में कांस्य पदक जीतकर विश्व भर में भारत का नाम रोशन किया। देवेंद्र झाझड़िया ने की इस अभूतपूर्व उपलब्धि के लिए भारत सरकार ने उन्हें कई प्रतिष्ठित पुरस्कारों से सम्मानित किया। देवेंद्र को 9 अगस्त 2005 में राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया, जिसके बाद 2012 में पद्मश्री अवार्ड और 2017 में उन्हें खेल रत्न पुरस्कार से नवाजा गया। राजस्थान के चुरू जिले से ताल्लुक़ रखने वाले देवेंद्र झाझड़िया की इस उपलब्धि पर समाज, परिवार को गर्व है। पिता राम सिंह झाझड़िया कहते हैं कि उन्होंने बेटे का संघर्ष देखा है। इस कामयाबी तक पहुंचना किसी के लिए भी आसान नहीं होता। शुरुआती दिनों में पर्याप्त सुविधा न होने के बावजूद देवेंद्र के जुनून में कोई कमी नहीं आई और अब बीजेपी ने चुरू सीट से पैरा Olympic खिलाड़ी देवेंद्र झाझड़िया को उतारकर विपक्ष के सामने एक बड़ी चुनौती खड़ी कर दी है। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। इस तरह की और ख़बरों के लिए देखते रहिए news point.